नमस्कार आज हम लोग थांदला में हैं और थांदला से ही सटी होई एक राजिस्थान के सीमार जहां पर यहां से 30 किलोमेटर दूर कुसलगड में इस समय 53 पॉजिटिव हैं कुरोना के पूरे इलाके में देहसत है क्योंकि यहां का व्यापार रिस्तेदारी तमाम थांदला और कुसलगड की आपस में एक्सेंज होती है थांदला में क्या आसर हुआ है कुसलगड के कुरोना होने का यहां लोगों से हम जानेंगे बात करेंगे उनके अंदर कितना डर है और कैसे किस से नपटने की उनकी तैयारी है देखिए इस रिपोर्ट में देखा जाए तो बहुत ज़्यादा डर है जिससाब से वहां पर दिन पर दिन केसस की प्रगति होती जा रही है तो हम लोगों के मन में एक थोड़ा सा दहशक बैठा हुआ है और कहीं ने कहीं हम अपने आपको सेव भी मानते हैं जिससाब से हमारे यहां के पुलिस कर्मी और जिससाब सेवा दे रहे हैं और सभी थानला के जो जागरुग नागरिक हैं वह बहुपी अलट है उससे आप से कहीं कहीं दशक है बट फिर भी हम अपने आपको सेफ मानते हैं मैं थानला को अभी भी सेफ मान रहा हूं चुकि उसका एक जबसे बड़ा रीजन है कि हमारी 20 स तीस दिन पहले की कोई ट्रेवल हिस्ट्री कुशलगड की नहीं है जिन परिवारों में इस बात को लेकर के सवाल उठे थे कुछ दिनों पहले उनकी जाच जा चुकी है और लगभग चुकी इन वाडों में नगर परिशद अपने हिसाब से पूरा सर्वे करा चुकी है कि दॉक्टर्स पहले से मुझते दें और यहां के नागरिक भी जागरूख है जिसके चलते हमें डर तो नहीं है लेकिन साउधानी बरतना होगी चुकी यह बिमारी ज्यादा काफी खतर नाक है जो तेजी से फेल रही है अब कैसा मानते हैं उसे थानला के लिए बहुत ही चिंता का विशे है यह थानला का का काफी सामाजिक और आर्थिक व्यवहार कुशलगड से छूने में आता है टच में आता है थानला में अभी जो सामानी जन्माना से वो लोकडाउन का पालन बहुत ही जिसको कह सकते कि सयमता से कर रहा है और मुझे विश्वा से और आशा है कि आगे भी हम लोग इसी प्रकार से एक रूपता का परिचे देंगे और अपनारी सामाजिक दायतों का निर्वहान करेंगे थानला के समीपस्ति नगर कुशलगड राजस्थान में 50 कोरोना संक्रमित 50 से अधिक कोरोना संक्रित देखेंगा है आप थानला नगर के लिए उसे कैसा मानते हैं थानला नगर के लिए कितना खतरनाक है इसलिए हम भी हार हमतले हैं, जानते हैं कि वीमारी यहां पर आ गई तो फिर उसे निपटना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल है, हमारे पास इतने सोर्स भी नहीं कि हम उसको आसानी से इस चोटे से गाहों में उस चीज को कर सकें, इसलिए यहां की जनता बहुत ही अच्छी है और इन चीजों में सब एक साथ होके इस चीजों का पालन कर रहे हैं, शोशल डिस्टेंस का नगर पूरा संक्रमित होरा जा रहा है, वहां पे 50 से अधिक संक्रमित पाए गए हैं, थानला नगर को उससे कैसे सुरक्षित रहना है, कैसे बचना चाहिए, क्या आपके माइन में चल रहा है, कैसे उससे बचा जाए है। जो ये विपदा आई है, वो जल्दी से जल्दी दूर हो। दूसरी बात ये है कि कुशलगड की सीमा हमारी सीमा से लगती होई है, मानने है हमारे जिला प्रशाशन और कलेक्टर मौदे बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि जब तक हम हर गली महले से कुछ वालिंटियर्स तैयार करें और हर गली महले से कुछ दो-दो लोगों को सुरक्षा किट दे कर उन्हें तैयार करें कि बाहर के लोग हमारे यहां इंट्री नहीं ले, तो इससे बहुत अत्तक संक्रमन से हम बच सकते हैं, और जब तक इस्थानी प्रशाशन जनता का सहयोग नहीं लेगा, तब तक शायद इस विमारी से मुक्ति पाना हमें संभव सा लगता है, क्योंकि जनता और पुलिस प्रशाशन और इस्थानी प्रशाशन तीनों मिलकर ही काम कर सकते हैं, तो यह एक बहुत बड़ी आपदा है, और इसमें हम सब को धहरी के साथ और बहुत गं उसमें फिर से वापस संक्रमन का खत्रा बना रहेगा, तो यह जरूरी है कि जब जैसे ट्रांस्पोर्टेंशन शुरू होए, मान लोकल परसों से ट्रांस्पोर्ट शुरू हो जाएगा, तो यहां की सबजी आगर हम कुशल गड़ जाती, तो जरूरी है कि वहां से वो सारी सेनिटाइज होकर आएं सारे वहान जितने भी आ रहे हैं तो यह सब जिम्मेदारी शायद प्रशाशन की भी है या फिर हमारी जनता की भी है हम लोग भी इस पर कड़ी निगार रखें हमारे यहां कोन आ रहा है बाहर का कोन आ रहा है इस पर हम गंबिरता से विचार करें और बाहर से आने वाले वक्ति की सुचना तुरंत जिला प्रशाशन को दे तो यह सब चीजे हम ध्यान में रखेंगे तो हो सकता है कि हम अभी तक तो हमारा जिला इस बिमारी से मुक्त है सुरक्षित है और आगे भी हम यही कोशिश करेंगे कि हमारा जिला हम यह संक्रमन हमारे जिले में दस्तक नहीं दे रात और दिन शन प्रतिशन समुद्र नदियां धरती ग्रहों को नापता कोरोना बनाम डर की इंतहां तिलस्म से मानव को रोंधता शाप बनकर घूम रहा है देश-देश की टोह लेकर संक्रमन और मौत के जखीरे देकर यह भारत आया है उसके आग भामंडल थर-थर आया है उसके आगमन से पूरा भामंडल थर-थर आया है खुश है न तू तूने सभी को जुकाया है धेरी की परिक्षा है तो सही हमारी पर कोरोना तू रुकतो जरा देख अपने आसपास तेरे विनाशक पंखो को कुतरने का शक्ति पुंज है हर भारत तू गिन अब उल्टी सांस इतिहास गवा है कि जब-जब किसी संकट ने भारत में सिर उठाया है तुलसी गंगाजल के पवित्र आचमन मानवता की विश्वाश ने उसे दूर भगाया है ओ हंता ओ दुरात्मा भाग भाग भारत भूमी से नहीं तो फिर सुन ले जरा तू ने यहां आकर अपनी ही मौत को फिर से स्वयम बुलाया है मेरे दस्टिकोंड में जैसा कि प्रधान मंत्री जी ने बार बार अपने संबोधन में देश की जनता को बताया है और अपनी भाषा में राष्ट भाषा में बताया है जो कि सब के गले उतरती है कि हमें अपने घर गरमें ही रहना है घर में ही रहना है तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हमारा जो प्रशाष की अमला है जो अपने जूटे पर अपनी जान की परवा किये बिना करतवय पर डटा हुआ है उसे चाहिए कि वे अपनी ठानला नगर की जो भी सीमा है मत्यप्रेश की सीमा है राजिस्थान से जुड़ी हुई है चाहिए गुजिराश से जुड़ी हुई है तो वहां सीमा को अपने प्रयासों से अपने जो उपलब्द संसादनों से उसे सील कर दिया जाए एवं जो जरूरी सेवा हैं जीने के लिए जो आवश्यक वस्तु हैं उसके किसे प्रदान किया जावे यह बुद्धी जीवी लोगों को या अच्छे कारिकरताओं को जिनकी अच्छी हो उनको साथ मेले करके यह प्रयास किये जाएं कि कोई भी एक भी प्रक्रण इस जिले में न हो और इसके लिए यही सबसे बढ़िया और सबसे सुन्दर सब सबसे स्वस्थ और सबसे नेक उपचार जो है वे हम अपने सोशल डिस्टेंज जिसे हिंदी में कहते हैं सामाजिक दूरी सामाजिक दूरी का आशय अलग-अलग जगे अलग-अलग होता है किन्तु सहीक दस्ट्री कॉन से तो हम तीन फिट दूर प्रत्यक व्यक्ति से रहे घर से भाहर यही कोई आवश्चक कार हुआ तो मास्क लगाएं अपने हाथों को वापस आने पर हाथ पिर धोएं वो सेनेटाइज करें साबन से हाथ धोएं यही सेनेटाइजर उपलब दनों हो तो एक बार नहीं दो बार धोएं और इस तरह से अपने परिवार में भी सब को यही निर्दिश दे मैं सबसे पहले तो धन्यवाद करना चाहूंगा जहावलाई को जिनके प्रयास निरंतन रहे और डोर तू डोर आपने मेसेज भेजा साथ ही सरकार के दारा जो गाडलाइन दी गई उसका फालो पूरे नगर नहीं नहीं पूरे देश ने किया और हमा सबी को धन्यवाद जहावाजिले में कोई भी कोरोना केस नहीं पाया गया उसका कारण यही है कि पूरा प्रशाशन अलर्ट है लोगों में सतर्कता है सहचता है सहम रहे हैं घरों में रह रहे हैं इसकारण अभी तक सुरक्षित है जहावालाई के लिए थानला से इरिदेश गुपता